नमस्कार कुसम कुकिंग लैब में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे लोकी टमाटर की सबजी जो खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है आप मेरे इस तरीके से लोकी टमाटर की सबजी को बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे यह खाने में बहुत साधिश्ट लगती है तो आईए बनाना शुरू करते हैं मैंने यहाँ पर 400 ग्राम लोकी ली है मैंने लोकी को छील लिया है अब लोकी को मैंने छोटे छोटे टुकडों में कट कर लिया है लोकी को हमें एक ही साइज में काटना है इस तरह मैंने सारी लोकी को काट के तयार कर लिया है लोकी को एक ही साइज में काट येगा नहीं तो लोकी ठीक से पक नहीं पाएगी ये देखे लोकी को मैंने काट कर तयार कर लिया है साथ ही यहाँ पर मैंने दो बड़े प्याज छोटे छोटे टुकडों में काट लिये हैं और चार टमाटर वो भी छोटे छोटे टुकडों में काट लिये हैं शुकर गरम हो चुका है तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच सरसो का तेल डाल दिया है अब तेल करम हो जाए तो इसमें डालेंगे आदी चम्मच जीरा एक तेश पत्ता, एक बड़ी लाएची, दो छोटी लाएची, दो साबुत लाल मिर्ची और एक चम्मच कटा हुआ लहसुन इस सब को अच्छे से भूनेंगे अच्छे से भून जाएं तो इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज, प्याज को हम दो मिनद तक अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर, तो टमाटर भी हमने डाल दिये हैं अब हम टमाटर और प्याज को अच्छे से भूनेंगी तो उसे तीन मिनाट तक चलाते हुए लगतार भूनेंगी टमाटर और प्याज को तब तक भूनना है जब तक टमाटर सोट ना हो जाए इसमें कुछ बेसिक मसाले एड़ करेंगे आदी चम्मच हल्दी पाउडर आदी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर आदी चम्मच गरम मसाला एक चम्मच धन्या पाउडर नमक मैंने आदी चम्मच डाल दिया है आप स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं अब इन सब मसालों को अच्छे से चलाएंगे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक हमें मसालों को भूनना है मैंने यहाँ पर एक चुताई का पानी डाल दिया है और मसालों को अच्छे से चला दिया है पानी डालने से मसाले अच्छे से पक जाएंगे मसाले पक चुके हैं तो अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई लोकी लोकी को डाल कर हम दो मिनट के लिए अच्छे से चलाएंगे लोकी में अच्छे से मसाला कोट हो जाए अब हम यहाँ पे डालेंगे एक कटोरी पानी पानी आप जादे या कम डाल सकते हो लोकी को मैंने अच्छे से चला लिया है 2-3 मिनट के लिए हमने लोकी को अच्छे से चला लिया अब में कुकर का धकन लगा कर इसमें 4-5 सीटी लगानी है सीटी लग चुकी है अब हम कुकर को खोल कर देखते हैं लोकी पक्च चुकी है अब हम लोकी को हलके से मैस कर लेते हैं सब्जी हमारी बनके तयार हो गई है आप इस रेसिपी को रोटी पराते चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा सेर कीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ